Welcome दोस्तों, selection adda 2846 पे फिर से आपका स्वागत है। और आज हम 30 क्वेश्चन का एक प्रैक्टिस सेट करेंगे। किसी भी एग्जाम की तैयारी के लिए प्रैक्टिस सेट बहुत ज़रूरी होते हैं, तो अब प्रैक्टिस सेट हम शुरू करेंगे। जैसे क्वेश्चन नंबर एक है, क्वेश्चन नंबर एक में संविधान की दसवीं अनुसूची को संविधान के किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया है? किस संशोधन द्वारा? बावनवा संशोधन अधिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद के एक सदन द्वारा पारित और दूसरे सदन में लंबित बिल पर विचार करने के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कब बुलाई जा सकती है? कब बुलाई जा सकती है? छः महीने। कब बुलाई जा सकती है? छः महीने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई व्यक्ति वृद्ध हो तो धारा तिरासी आईपीसी तहत आंशिक रूप से सक्षम माना जाता है। सक्षम माना जाता है सात वर्ष और बारह वर्ष से कम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने मौलिक अधिकारों, अल्पसंख्यकों और जनजातीय और बहिष्कृत क्षेत्रों पर सलाहकार समिति का गठन किया था? किसने किया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। इन्हें लौह पुरुष के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसकी सीआरपीसी के प्रावधानों के अनुसार गिरफ्तारी नहीं हो सकती? किस सीआरपीसी में सशस्त्र बलों के जो जवान होते हैं उनके सीआरपीसी के किसी भी प्रावधान के अनुसार उनकी गिरफ्तारी नहीं हो सकती। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का संविधान अपने अंतिम अधिकार खालिस्तान से प्राप्त करता है। किससे प्राप्त करता है? भारत के लोगों से प्राप्त करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार भारतीय नागरिकों के लिए उपलब्ध है लेकिन विदेशी व्यक्तियों के लिए उपलब्ध नहीं है? क्या है? अभिव्यक्ति और भाषण की स्वतंत्रता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस चार्टर अधिनियम के द्वारा चीन के साथ व्यापार करने वाली पूर्वी भारत कंपनी का एकाधिकार समाप्त हो गया? किस चार्टर अधिनियम? 1813 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यायपालिका द्वारा बनाया गए कानून को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? केस लॉ कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसे भारतीय संघ के बाईसवें राज्य के रूप में गठित किया? किसे किया गया था? सिक्किम। सिक्किम को बाईसवें राज्य के रूप में गठित किया गया। भारत की जाति व्यवस्था किसके लिए बनाई गई थी? किसके लिए बनाई गई थी? श्रम का व्यावसायिक विभाजन। किसके लिए? श्रम का व्यावसायिक विभाजन।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से क्या बौद्ध धर्म के अष्टांगिक मार्ग में शामिल नहीं है? क्या नहीं है? सम्यक इच्छा। सम्यक इच्छा है बौद्ध के अष्ट मार्ग में शामिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर पश्चिमी मौर्य की साम्राज्य कहाँ तक फैला था? कहाँ तक फैला था? हिंदू कुश नदी तक। कहाँ तक फैला था? हिंदू कुश नदी तक। हूणों का प्रथम आक्रमण कब हुआ? हूणों का प्रथम आक्रमण चार सौ पिचासी एडी में हुआ था। हूणों का आक्रमण कब हुआ था? चार सौ पिचासी एडी में। पल्लवों की राजधानी थी, पल्लवों की राजधानी कांची थी। पल्लवों की राजधानी क्या थी? कांची थी। गांधीवादी विचार की सर्वोत्कृष्टता है, गांधीवादी विचार की सर्वोत्कृष्टता है क्या है? सत्याग्रह। गांधीवादी विचारधारा क्या थी? सत्याग्रह थी। आगे, निम्न में से कौन सा वायसराय अपनी अंडमान यात्रा के दौरान झड़प का शिकार हुआ था? लॉर्ड मियो। कौन शिकार हुआ था? Lord Mayo. Next question, Bengal का स्थायी राजस्व बंदोबस्त किसके द्वारा चलाया गया था? किसके द्वारा चलाया गया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा। किसके द्वारा? लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा। सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट था, क्या था? एक विनिमयन अधिनियम। क्या था? एक विनिमय अधिनियम था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरदार वल्लभ भाई पटेल खालिस्तान के नेता थे। किसके नेता थे? बारडोली सत्याग्रह। बारडोली सत्याग्रह के नेता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाभिक का आकार किसमें मापा जाता है? केमिस्ट्री के क्वेश्चन है। नाभिक की आकार किसमें मापी जाती है? किसमें? फर्मी में मापी जाती है। नाभिक का आकार किसमें मापा जाता है? फर्मी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेडियोधर्मी तत्व उत्सर्जित करते हैं, क्या उत्सर्जित करते हैं? अल्फा, बीटा और गामा किरणें उत्सर्जित करते हैं। रेडियोधर्मी तत्व क्या उत्सर्जित करते हैं? क्या उत्सर्जित करते हैं? अल्फा, बीटा और गामा उत्सर्जित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, खाना पकाने वाले तेल को किस प्रक्रिया से वनस्पति घी में बदला जाता है? किस प्रक्रिया में? हाइड्रोजनीकरण के द्वारा। खाना पकाने वाले तेल को किस प्रक्रिया से वनस्पति घी में बदला जाता है? हाइड्रोजनीकरण के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपड़े से लोहे और जंग के धब्बे हटाने के लिए किस अम्ल का उपयोग किया जाता है? किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? ऑक्जेलिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक आवर्त सारणी को किसने प्रस्तावित किया था? किसने प्रस्तावित किया था? मेंडलीफ ने। आधुनिक आवर्त सारणी को मेंडलीफ ने प्रस्तावित किया था।
आर एन किस तत्व का रासायनिक प्रतीक है? किसका है? रेडॉन का। और रेडॉन कैसी होती है? इनर्ट गैस, अक्रिय गैस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रायोलाइट खालिस्तान का एक अयस्क और खनिज है। किसका है? क्रोमियम का। क्रायोलाइट किसका है? क्रोमियम का। ये इलेक्ट्रिक है। क्या है? इलेक्ट्रिक। ये इलेक्ट्रिक हीटर में प्रयुक्त सामग्री है। क्या किसका प्रयोग किया, किया जाता है? नाइक्रोम का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी गैस रंगीन है? कौन सी गैस रंगीन है? क्लोरीन। कौन सी गैस रंगीन है? क्लोरीन गैस हमारी कैसी होती है? रंगीन गैस होती है। क्लोरीन गैस कैसी होती है? रंगीन गैस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आखिरी है, ब्रॉड नाम टेफ्लॉन किस बहुलक का प्रतिनिधित्व करता है? किस बहुलक का प्रतिनिधित्व करता है? किसका करता है? कि पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन का प्रयोग करता है। फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और ऐसे ही मेरे साथ प्रैक्टिस के साथ जुड़े रहें। जय हिंद, जय भारत। Thank you.